नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हैं आप सब? आप सबका एक बार फिर स्वागत है, क्योंकि आज मुद्दा बहुत गंभीर मुद्दा है, भगवान श्री राम से संबंधित मुद्दा है, राम मंदिर का मुद्दा है। और राम मंदिर वहाँ था नहीं था, या भगवान श्री राम थे या नहीं थे, ये बहुत बड़ा लंबा बहस का विषय है। और एक तरह से मान लीजिए हम एक घंटा पूजा ही करेंगे कि बार बार भगवान श्री राम का नाम आएगा, बार बार हम जो है इसको भगवान श्री राम का नाम लेंगे। तो उसी प्रकार से आज मैं ये मानकर बैठा हूँ कि आज मैं पूजा करने बैठा हूँ, भगवान श्री राम से इस बात का आशीर्वाद चाहता हूँ कि आज मैं जो कुछ भी कहूँ वो सच कहूँ, सही कहूँ, लोगों की समझ में आए ऐसा कहूँ, और जो सत्य हो उस पर मैं जीतूँ, मेरी विजय हो। इसी के साथ शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले सभी मित्रों से एक बार एक जयकारा जोर से लगाने के लिए कहूंगा, बोलिए जय श्री राम, जय जय श्री राम। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात यहां उठती है कि भगवान श्री राम थे या नहीं थे। जैसा कि आप सबको मालूम है, हमारी केंद्र सरकार ने कुछ साल पहले यह एफिडेविट दिया था, सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दिया था कि भगवान श्री राम नहीं है। कमाल की बात है, जिस देश में भगवान जन्मे उस देश की सरकार ये कहती है कि भगवान श्री राम यहाँ नहीं, काल्पनिक थे, भगवान श्री राम नाम का कोई भगवान नहीं, इस नाम का कोई व्यक्ति नहीं हुआ, ये सिर्फ एक कल्पना है, कल्पना मात्र है। सबसे बड़े कमाल की बात यह है कि रावण जो कि असुर था, रावण जो असुरी शक्ति इसको मानते हैं, जो गलत काम करता था, वहां वो लंका आज श्रीलंका कहलाती है, और वो श्रीलंका में आज भगवान श्री राम को माना जाता है। वहां की सरकार ऑथेंटिक रूप से मानती है। जी हाँ, सरकार ऑथेंटिक रूप से मानती है। वहां के गजट में इस बात का उल्लेख है, वहां के गजट में बाकायदा इस बात को माना जाता है कि भगवान श्री राम हुए। और वहाँ की जो सरकार है वो राम, भगवान श्री राम का पूरा एक टूरिज्म का पैकेज देती है, जहाँ जहाँ भगवान श्री राम गए, जहाँ संजीवनी बूटी का पेड़, सॉरी जो पर्वत है वो रखा है, वो आज भी वहाँ मौजूद है। उसकी मिट्टी जो है बाकी की श्रीलंका की मिट्टी से नहीं मिलती, एक बहुत बड़ा सबूत है। वहाँ की सरकार मानती है कि भगवान श्री राम थे। राम सेतु मिल गया, वहाँ से ये साबित होता है भगवान श्री राम थे। सरकार ने मान लिया, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिल गया, राम सेतु मिल गया। राम सेतु जो है वो कोरल रीफ से बना हुआ कोई वो नहीं है, राम सेतु बाकायदा मिट्टी से बना हुआ है, पत्थरों से बना हुआ है। तो राम सेतु मिल गया। अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। हम नहीं मानते, हिंदुस्तान में नहीं माना जाता, लेकिन थोड़ा सा इसको समझने का प्रयास कीजिए। नेपाल की सरकार भी मानती है कि भगवान श्री राम थे, और वो कैसे मानती है मैं आपको दिखाता हूं। नेपाल सरकार ऑथेंटिक रूप से मानती है, और ये आपको अपने मेरे टीवी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ये राम जानकी मंदिर है, जानकी मंदिर जैसे बोलते हैं।
ये नेपाल सरकार मानती है कि माता सीता का जन्म नेपाल में हुआ था और ये उनकी बर्थ प्लेस है। हम राम मंदिर तो नहीं बना पाए, लेकिन राम जानकी मंदिर यानी जानकी मंदिर वहाँ पर है जहाँ सीता जी का जन्म हुआ था। ये उस जगह की फोटोग्राफ है, ये नेपाल में है और नेपाल में हिंदुस्तान के कई टूरिस्ट जाते हैं। ये हमारे लिए एक राम मंदिर के बाद दूसरा मक्का कहना चाहिए उस तरह से है। बहुत फेमस जगह है, काफ़ी लोग जाते हैं। नेपाल मानता है, श्रीलंका मानता है, सब मानते हैं। ब्रिटानिया इंसाइक्लोपीडिया मानता है। ब्रिटानिया इंसाइक्लोपीडिया यदि आप सर्च करेंगे, उसका जो फिफ्टींथ जो वो है एडिशन है, फिफ्टींथ एडिशन, उस फिफ्टींथ एडिशन में जो है एनसाइक्लोपीडिया में भगवान राम का जन्म और उनकी जन्मस्थली अयोध्या को माना गया है। एनसाइक्लोपीडिया देख लीजिए। अब तो ब्रिटानिया एनसाइक्लोपीडिया, ब्रिटानिका एनसाइक्लोपीडिया भी मानता है। सब मानते हैं, छोड़ उनको जिनको ये नहीं मानना। और वो कौन है वो आप जानते हैं, वो संभवतः वह हिंदू नहीं है। एक सबसे बड़ी बात ये कह देता हूं, आज का मुद्दा राजनीतिक मुद्दा नहीं है, तो मेहरबानी करके कोई इसको बीजेपी से, कोई इसको आ, किसी और पार्टी से ना जोड़े। इसका कोई लेना देना नहीं है, आज के मुद्दे का पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। कांग्रेसी या दूसरी पार्टी के लोग, आम आदमी पार्टी के लोग, जितने भी हिंदू हैं, ये मुद्दा उन सब के लिए है। ये सारा मुद्दा जो है सब हिंदुओं के लिए है। हिंदुओं के अलावा सारे मुस्लिम भाइयों के लिए भी भगवान श्री राम उनके भी आराध्य थे। कैसे थे मैं बताऊंगा, उसको भी सुनिएगा, नाराज मत होइएगा, पहले बात सुनिएगा, तथ्यों से बात की बात कीजिएगा। तो सभी हिंदू जितने भी लोग हैं, जितने भी भारतवासी हैं, कृपया करके इसको किसी पार्टी से ना जोड़ें। ये पार्टी का मुद्दा नहीं है, ये भगवान श्री राम के एग्जिस्टेंस का मुद्दा है। ठीक है, मैंने आपको दो चीज़ बताई, श्रीलंका की सरकार मानती है और राम सेतु मिल चुका है, नेपाल की सरकार मानती है, ब्रिटानिका इंसाइक्लोपीडिया मानता है, पूरा विश्व मानता है भगवान राम का जन्म हुआ, भगवान राम की जो जन्मस्थली है वो अयोध्या है। तो ये चीज़ें जो है पूरा विश्व को ये मालूम है, छोड़ हमको, हम इसको नहीं मानते। अब हम क्यों नहीं मानते? क्योंकि कहीं ना कहीं राजनीतिक मजबूरियां हैं राजनीतिक पार्टियों की, इसलिए नहीं मानते। यदि ये राजनीतिक मजबूरियां नहीं होती तो संभवतः हम भी मान रहे होते। और श्रीलंका की सरकार तो बाकायदा पैकेज देती है वहाँ के, जैसे आपका आ, इंडिया का टूरिज्म होते हैं, जैसे हमारे मध्य प्रदेश में एमपी टूरिज्म है सरकार का, वहाँ का सरकारी टूरिज्म बाकायदा जो पूरा राम की जो स्थली है, जो राम जहाँ जहाँ गए और हनुमान जी जहाँ जहाँ गए वहाँ सारा दिखाया जाता है, सब जगह विजिट कराया जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा आ, बात है। अब आते हैं कि राम का एग्जिस्टेंस है या नहीं है। तो कुरान शरीफ में लिखा है <clears throat> एक लाख चौबीस हजार नबी हुए, यानी मैसेंजर ऑफ गॉड हुए, जिन्हें हम भगवान का अवतार कहते हैं। तो वो मैसेंजर ऑफ गॉड एक लाख चौबीस हजार हुए। मोहम्मद साहब तो एक ही हैं, बाकी बीस का और जिक्र है जिसमें इब्राहिम और जीसस भी हैं। इब्राहिम और जीसस सिर्फ कुछ साल पीछे के थे, 600 साल पीछे के थे, इसलिए उनका जिक्र आ गया। बाकी एक लाख चौबीस हजार का जिक्र कुरान में मिलेगा नहीं, क्योंकि उनको पता ही नहीं, उतना वो पढ़ ही नहीं पाए, पीछे तक जा ही नहीं पाए, क्योंकि हमारा तो हजारों हजारों साल पीछे की कहानी है। पाँच हजार साल, दस हजार साल, पंद्रह हजार साल पीछे से सनातनी धर्म लाखों लाख साल पीछे से चला आ रहा है, तो उतना पीछे वो जा नहीं पाए। इसलिए भगवान श्री राम का आपको कुरान में कहीं नाम नहीं मिलेगा। लेकिन जितने भी स्कॉलर्स हैं वो ये मानते हैं कि हाँ भगवान श्री राम थे और वो बाकायदा मैसेंजर ऑफ गॉड, वो उनको भगवान नहीं मानते, मैसेंजर ऑफ गॉड मानते हैं, नबी मानते हैं, जो है यानी कि मैसेंजर ऑफ गॉड नबी मानने को तैयार है, मैसेंजर ऑफ गॉड जिसे हम भगवान का अवतार बोलते हैं। हिंदी और उर्दू का बस थोड़ा सा फर्क है, मानते वो भी हैं, मानते हम भी हैं। जाकिर नाइक साहब ने अपनी स्पीच में कईयों बार कहा है भगवान राम थे, लेकिन वो उस समय के लिए थे, और कुरान जो है वो टाइम इमॉर्टल के लिए है, ये बार बार उन्होंने कहा है और ये बात बार बार साबित हो जाती है। कई स्कॉलर्स ने इसके अलावा भी कहा। अब हम आते हैं, ये तो बात हो गई धार्मिक बात। अब हम आते हैं, जैसा कि मैं हर बार सबूतों पे बात करता हूं, तो सबूतों पर बात करते हैं। पहला सबूत आता है ए फ्यूरर, एक हिस्टोरियन थे, इन्होंने ASI report, archaeological survey of India की रिपोर्ट जो है पेज नंबर 296 297 में, यहां इन्होंने कहा है मीर खान ने एक मस्जिद बनाई जो ए एच हिजरा 930, ये मुस्लिम ईयर होता है हिजरा, जो कि 1530 के आसपास आएगा, 1523 से 1530 के बीच। वहां पर बाबर ने, बाबर के नाम से एक मस्जिद खड़ी हुई है, एक मस्जिद बनी है। इस मस्जिद को पुराने मंदिर को, किसी बहुत भव्य पुराने मंदिर को तोड़कर बनाया गया था, और इस मस्जिद को बनाने के लिए जो कॉलम्स का इस्तेमाल किया गया वो वही कॉलम्स का इस्तेमाल किया गया जो उस मंदिर के थे, यानी जो बाबर के नाम से मस्जिद है, इसमें बाबरी मस्जिद नहीं लिखा है, बाबर के नाम से मस्जिद लिखा है। ए फ्यूरर, इन्होंने ये रिपोर्ट सबमिट करी है, ये अंग्रेज थे और ये अंग्रेजों का मैं आपको बता रहा हूं जो डॉक्यूमेंटेड है एएसआई पेज नंबर 296 297 पे, ठीक है। इसके बाद में आते हैं H R Newell. H R Newell एक हैं जो कि बाराबंकी के डिस्ट्रिक्ट गजट जो होता है, गजट जो भारत सरकार का और राज्य सरकारों का गजट छपता है, तो बाराबंकी का डिस्ट्रिक्ट गजट में इन्होंने सन 1905 में पेज नंबर 1905 का गजट है बाराबंकी का, डिस्ट्रिक्ट बाराबंकी का, और उसमें पेज नंबर 168 169 में इन्होंने लिखा है Janmabhoomi temple was destroyed by Babur and replaced by a mosque.
ये डॉक्यूमेंटेड है, 1905 का है, अंग्रेज़ों के ज़माने का है, सरकारी दस्तावेज़ है, मेरे घर का बना हुआ नहीं है। ये सरकारी दस्तावेज कोर्ट में, ये मैं वो डॉक्यूमेंट्स आपको बता रहा हूँ जो हाई कोर्ट में पेश हो चुके हो और जिनके बाद में हाई कोर्ट का फैसला आया था, वो सारे डॉक्यूमेंट्स बता रहा हूँ आपको। तो ये डॉक्यूमेंट जो है एच आर नेवेल का, जिसमें बाराबंकी का डिस्ट्रिक्ट जो गैजेट है उसमें बाकायदा उन्होंने ये बोला जन्म स्थान पर एक मंदिर था जिसे कि तोड़कर मस्जिद बनाई गई। ये एक और आपको सबूत दे रहा हूं। अब तीसरे सबूत पर आते हैं। नेवेल ने फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट गैजेट, इनका ट्रांसफर हुआ होगा तो फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट गैजेट जो है अगेन सरकारी डॉक्यूमेंट है, जो कोर्ट में पेश हुआ वो डॉक्यूमेंट है। नेवेल ने फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट गैजेट में 1905 में ही पेज नंबर 172 177 में लिखा, Janmasthan was in Ramkot Ayodhya and marked by birth place of Ram. In 1528 AD Babur came to Ayodhya and halted here for a week. He destroyed ancient temple and on its site built a mosque still known as Babar's Mosque. Babri नहीं, Babar's Mosque. The material of old structure was largely employed, used, and many of the columns were used. इसको हिंदी ट्रांसलेट कर देता हूं। जो फैजाबाद का डिस्ट्रिक्ट गजेट है उसमें पेज नंबर 172, 177 1905 का डॉक्यूमेंट है, उस पर लिखा हुआ है जन्म स्थान रामकोट, जो वो एरिया है उसको रामकोट कहते हैं, रामकोट अयोध्या, जिसको आज आप अयोध्या कहते हो पहले अवध था। इसको और क्लियर कर देता हूं, आगे अवध आएगा क्योंकि अब और पीछे जाएंगे ना धीरे धीरे। अयोध्या में राम की जन्मभूमि है, ये इन्होंने लिखा। और 1528 में बाबर आए, एडी यानी ये ईसवी सन को इस्तेमाल कर रहे हैं, और बाबर आए और बाबर ने एक भव्य मंदिर को तोड़ा और उसका जो मलबा है, उसके जो पत्थर हैं उनको इस्तेमाल किया और जो एग्जिस्टिंग टेम्पल था उसी के कॉलम के ऊपर ही मस्जिद बनाई, ऐसा इन्होंने बताया। नहीं पूरा मंदिर नहीं तोड़ा गया था, सिर्फ उतना तोड़ा गया और उसको मस्जिद में कन्वर्ट किया गया। अब ये हो गई क्रिश्चियंस की बात, अंग्रेज़ों की बात, अंग्रेज़ों पे कैसे विश्वास करें। तो अब ज़रा एक मुस्लिम स्कॉलर की बात कर लेते हैं। 1855 में, पीछे जा रहा हूँ, 1855 में मुस्लिम स्कॉलर थे मिर्ज़ा जान, जी हाँ मिर्ज़ा जान उनका नाम है। इन्होंने कहा आमिर अली अमेठवाई ने जिहाद किया ताकि वह हनुमानगढ़ी पर कब्जा कर सके। मैं ट्रांसलेटेड वर्जन आपको बता रहा हूँ, ये सारे इंग्लिश में थे, इसको ट्रांसलेट करके बता रहा हूँ। जो कि राम मंदिर से कुछ ही दूर थी, जिसमें वह कामयाब नहीं हुआ। यह जगह अभी भी, क्योंकि ये जगह अभी भी हिंदुओं के कब्जे में थी, इसलिए उसने वहां पर कब्जा किया और रामगढ़ी पे कब्जा करने में कामयाब नहीं हुआ। 1856 में हदीक ए शोहदा नामक किताब में जो जिहाद के अगले वर्ष लिखी गई थी, 1855 में इन्होंने हमला किया था हनुमानगढ़ी पे, हम हनुमानगढ़ी को कैप्चर करने के लिए 1856 में हदीक ए शोहदा एक किताब लिखी। किसने लिखी? मिर्ज़ा जान ने ही लिखी, जिसमें इन्होंने ये लिखा, अगले लिखा, जहाँ जहाँ उन्हें खूबसूरत हिंदू मंदिर दिखे वे उन्हें तोड़ते गए और उनकी जगह मस्जिद, मदरसे और सराय बनाते गए। ऐसा शायद सैयद सलार मसूद गाजी के शासनकाल से शुरू हुआ। मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि जहाँ जहाँ खूबसूरत मंदिर दिखे उन्हें तोड़ा गया और उनकी जगह मस्जिद बनाई गई और जो है मदरसे बनाए गए और सराय बनाई गई। और ये कहाँ कब काम हुआ? ये eleventh century, tenth eleventh century में सैयद सलार मसूद गाजी के शासनकाल में हुआ। ये सब कुछ आप गूगल पे देख लेंगे, गूगल पे सब कुछ अवेलेबल है, सारा कुछ जो है वो गूगल पे आपको मिल जाएगा, इसलिए परेशान कोई भी ना हो। सारी चीज़ें गूगल पे हैं, डॉक्यूमेंटेड हैं, और मैं जो बोल रहा हूँ वो भी डॉक्यूमेंटेड है, इसलिए चिंता ना करें, ये वीडियो कहीं नहीं जाने वाला है। तो जी, मौलानाओं की भर्ती की गई और हिंदू काफिरों को मार के भगाया गया, जैसा कि फैज़ाबाद और अवध, मैंने कहा ना अवध आएगा, अयोध्या का नाम पहले अवध था, जैसा कि फैज़ाबाद और अवध में भी किया गया था, क्योंकि वह पूजा के महान स्थान हुआ करते थे। अवध पूजा का महान स्थान हुआ करता था, ये साफ यहाँ मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं, 1855 में कह रहे हैं। वहाँ एक भव्य राम मंदिर हुआ करता था, उसकी जगह एक मस्जिद बनाई गई। यह कार्य बाबर के शासनकाल में हुआ। कौन कह रहा है साहब? मिर्ज़ा जान साहब कह रहे हैं, जो मुस्लिम है, मुस्लिम स्कॉलर हैं। 1855 में उन्होंने कहा, यहाँ भी इन्होंने इस बात को माना कि हाँ ये राम मंदिर था। और ये बाकायदा, गीता चौहान जी पूछ रही हैं क्या आप फेसबुक पर हैं? जी मैं फेसबुक पर ही लाइव हूँ, तो फेसबुक पर हूँगा, ये बट ऑब्वियस है, मैं फेसबुक पर हूँ। तो बहरहाल आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं कि ये हो गई जो ब्रिटिशर्स थे और ये इनके शासनकाल। अब थोड़ा और पीछे जाते हैं। पर्शियन पर्शियन स्कॉलर जो थे, पर्श वहाँ उन्होंने सहीफ़ा ए चहिल नशा इह बहादुर शाही 1770 में औरंगज़ेब की नातिन ने लिखा, औरंगज़ेब की नातिन ने लिखा, उसकी ग्रैंड डॉटर ने लिखा। मिर्ज़ा जान ने इस बारे में बार बार कोट किया, जो उन्होंने लिखा था उसको मिर्ज़ा जान ने बार बार कोट किया। 1707 का जो उनका लिखा हुआ उसको मिर्ज़ा जान ने दोबारा से कोट किया अपने उसमें, और उसमें लिखी बात को दोहराते हैं कि मुसलमानों को हर शुक्रवार, किसने लिखा था? ये ग्रैंड डॉटर ने लिखा, उसको वो दोहरा रहे हैं मिर्ज़ा जान। किसने लिखा? औरंगज़ेब की ग्रैंड डॉटर ने, कहीं कंफ्यूजन ना रहे। मुसलमानों को हर शुक्रवार जुमे की नमाज अदा करनी है और उन मस्जिदों में जिन्हें मंदिर तोड़कर बनाया गया है, खासकर मथुरा, बनारस और अवध में जुमे की नमाज ज़रूरी रूप से अदा करनी है। ये बात हो गई। औरंगज़ेब की नातिन ने भी कहा, मिर्ज़ा जान ने भी कहा, दो मुसलमान हो गए, इससे पहले क्रिश्चियन हो गए, सरकारी डॉक्यूमेंट्स हो गए ब्रिटिशर्स के। अब आते हैं तुलसीदास जी पर। तुलसीदास जी ने क्या कहा? तुलसीदास जी ने एक आ, उनकी रचित है तुलसी शतक। तुलसी शतक में कहते हैं, ये तुलसी शतक इलाहाबाद हाई कोर्ट में पेश हुआ था। ये जितने डॉक्यूमेंट्स हैं सारे इलाहाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए थे, वो सारे डॉक्यूमेंट्स मैं आपसे बात कर रहा हूँ। इलाहाबाद हाई कोर्ट में जब पेश किया गया उसका तो उसमें क्या था वो पढ़िए। एक जो तुलसीदास जी दोहे लिखते थे, दो लाइनर, टू लाइनर्स, तो उसमें लिखा है, संबत सुर वसु बान नभ ग्रीष्म ऋतु अनुमानी, तुलसी अवध जड़ जवन अनर अनरथ किए अनिखानी। अब इसको जरा समझें। संबत, संबत यानी साल, कौन सा? सुर बसु बान नभ। अब सुर बसु बान नभ यानी ज्योतिष काल में जब गणना होती है तो उल्टी चलती है। तो सुर का मतलब होता है सर, सॉरी सर का मतलब होता है पांच, बसु का आठ, बान का पांच और नभ का एक। तो ये बनता है 1585 विक्रम संवत, 1585 विक्रम संवत बनता है। अब इसमें से 57 इयर्स माइनस कर देते हैं हम, विक्रम संवत 57 इयर्स आगे चल रहा है, वो माइनस कर देते हैं तो आता है 1528। अगेन वही डेट आ जाती है, वही साल आ जाता है जो अभी तक के हिस्टोरियंस कह रहे थे, जो तुलसीदास जी ने भी दोहराया। क्या कहा है तुलसीदास जी ने, अब उसका वर्णन कर लेते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं 1528 की गर्मियों में अवध में वर्णित, अवध में वर्णातीत अनर्थ किए गए, जिनका बखान नहीं किया जा सकता, अनडिस्क्राइबेबल, जिनको कहा ही नहीं जा सकता, ऐसे अनर्थ हुए। और क्या अनर्थ हुए वो अगले दोहे में पढ़िए। राम जन्म मही मंदिर ही तोरी मसीत बनाए, जब ही बहुत हिंदू हते तुलसी किन्ही हाय। राम जन्मभूमि पर मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई और कई हिंदुओं की हत्याएं हुई। इतना नरसंहार हुआ कि तुलसी किन्ही हाय, तुलसी जी के मुंह से हाय निकल गया कि हाय ये क्या हो रहा है। इतने शोकाकुल वे हुए। ये हो गई आपके कौन से डॉक्यूमेंट्स की बात, जो अभी तक हम बात कर रहे थे कि राम जी थे या नहीं थे, मंदिर था या नहीं था। हेंस प्रूव्ड, इतनी सारी बातों में एक चीज तो साबित हो गई कि राम जी थे, राम मंदिर था, राम मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाई गई। ठीक है, अब आते हैं एएसआई के डॉक्यूमेंट्स पे। हम बात सिर्फ डॉक्यूमेंट्स की करते हैं, हम बात सबूतों की करते हैं, हम फालतू बात नहीं करते। तो डॉक्यूमेंट्स की जो कोर्ट में पेश है हम उन डॉक्यूमेंट्स की बात करेंगे। और बार बार मैं आपसे कहता हूं, जो कुछ मैं बोल रहा हूं उसको आप गूगल पे खुद से वेरीफाई कीजिए, खुद से उसको पढ़िए। और मुसलमान भाइयों को पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत है, विचलित होने से ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है। सच क्या है, हम सच के लिए बैठे ना। मैंने आपसे क्या बोला जब शुरू में आया, भगवान श्री राम से प्रार्थना करता हूं मेरे मुंह से जो भी निकले सच निकले, सच के सिवा कुछ ना निकले। चलिए आगे बढ़ते हैं।
एएसआई की रिपोर्ट जो आती है, एक तो एएसआई का काम बहुत स्लो चलता है क्योंकि बारिश की वजह से वहाँ काम करना थोड़ा मुश्किल होता है अयोध्या में। बाकी जैसे बुंदेलखंड वगैरह में कम बारिश होती है, वहाँ ऐसा नहीं है, तो ये वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा है। अभी जाने माने आर्कियोलॉजिस्ट थे और फॉर्मर डायरेक्टर थे इलाहाबाद म्यूजियम के एसपी गुप्ता जी, ये बताते हैं कि professor B Lal, former director general of survey, DG survey, सर्वोच्च पद, इससे ऊपर डीजी से ऊपर कोई पद नहीं होता किसी भी डिपार्टमेंट में। Director general of survey B B Lal थे, जिन्होंने कि कहा जन्मभूमि स्थान पर चौदह जगह पर इन्होंने खुदाई करी और ये पाया कि यहाँ मौजूद जो बसाहट है, टाउनशिप है, वो तीन हजार साल पुरानी है। तीन हजार साल पुरानी, यानी बिफोर क्राइस्ट वन थाउजेंड ईयर्स चले गए। एक बात जानने की ज़रूरी है कि अयोध्या यानी अवध शुरू से ही बहुत संपन्न रहा था और शुरू से ही बहुत उसमें बसाहट अच्छी खासी हुआ करती थी। ठीक है, खुदाई में कुल बीस काले पत्थर के स्तंभ निकले, ट्वेंटी, बीस काले पत्थर के स्तंभ निकले। और ये स्तंभ कैसे थे जी? बीस काले पत्थर के स्तंभ निकले, जिसमें से सोलह स्तंभों को इस्तेमाल करके मस्जिद बनाई गई। बीस स्तंभ थे, जिसमें से सोलह स्तंभ जो है उनको इस्तेमाल करके मस्जिद बनाई गई थी। उन्हीं को, उसी को बेस को पकड़ा गया था। एएसआई ने माना कि स्तंभ जो है, देखिए मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूं, कौन से कैसे स्तंभ थे, काले पत्थर के। ये देखिए, ये आपको शायद दिख रहा होगा इस समय मेरे स्क्रीन पर, ये काले पत्थर का स्तंभ है। और ये देखिए, ये जो है ये पहले प्लास्टर से कवर्ड था। ये राम मस्जिद टूटने से पहले का आ, आ, जो सर्वे कराया था सरकार ने, हाई कोर्ट के आदेश पे जो सर्वे हुआ था, ये तब का है। ये प्लास्टर हटाने के बाद ये पीछे से ये ये निकल आया। ठीक है साहब। और ये इसमें नीचे देख रहे हैं ना भाई, सिंदूर वगैरह भी लगा हुआ है। ठीक है, तो ये जो है तब का मंदिर, जो मंदिर के जो पिलर्स हैं, और ये बाबरी मस्जिद से टूटने नाइनटीन नाइंटी टू से पहले का जो सर्वे किया था बी प्रोफेसर बी बी लाल ने, ये उनके सर्वे की रिपोर्ट है। ठीक है, क्लियर। तो ये वो स्तंभ था, काला स्तंभ, जिसकी हम बात कर रहे थे, जो पत्थर के काले स्तंभ की हम बात कर रहे हैं। इसमें एक चीज और देखने लायक है कि इसमें आप नीचे की तरफ देखेंगे, देखिए मैं कोशिश करता हूं शायद, हाँ ये देखिए, ये आपको आर्टिफैक्ट्स दिख जाएंगे, हिंदुओं के आर्टिफैक्ट्स दिख जाएंगे, कमल के फूल बने हुए, कुछ लिखा हुआ है, और इसी प्रकार से ऊपर भी।
तो ये जो निकला प्लास्टर हटाने के बाद जो पीछे से स्तंभ निकलते हैं वो ये स्तंभ निकलते हैं। तो ये और साबित करते हैं कि वहां पर कुछ ना कुछ हिंदू मंदिर था जो कि इस प्रकार से था। ठीक है, ये एएसआई की रिपोर्ट पढ़ रहा हूं बीबी लाल साहब की, जो कि हाईकोर्ट के आदेश पर जिन्होंने ये सर्वे किया था। कोई खुद से नहीं गए थे, कोई सरकारी वो नहीं था, हाई कोर्ट का आदेश था, उस पर उन्होंने सर्वे किया था। ठीक है, बात बहुत क्लियर होनी चाहिए कहां सरकार का इंटरवेंशन आया, कहां पॉलिटिकल इंटरवेंशन आया और कहां नहीं आया। इसको इस्तेमाल करके मस्जिद बनाई दी गई थी। एएसआई ने माना पिलर तेरहवीं शताब्दी से पहले के हैं। ये जो स्तंभ है तेरहवीं शताब्दी से पहले के एएसआई ने माना। इसके अलावा एएसआई ने जो डोर जैम, जिसे डोर फ्रेम बोलते हैं, जिसे चौखट बोलते हैं, ऐसी चौखट भी पाई, नक्काशीदार कई चौखट वहां मिली जिन पे कि यक्ष, यक्षी, कीर्तिमुखी, पूर्ण पूर्ण गाथा और कमल के फूल आदि पाए गए। ये रिपोर्ट है, जो रिपोर्ट उन्होंने सबमिट करी है इन्वर्टेड कॉमास में, वो रिपोर्ट क्या एज इट इज उठाकर मैं आपको हिंदी में बता रहा हूं। तो ये यक्ष, यक्षी, ये सारी चीजें ये पाई गई, द्वारपाल पाए गए, वो भी अभी दिखाऊंगा आपको। तो ये चीज हमें बार बार देखने को मिलती है। अब 6 दिसंबर 1992 से 6 महीने पहले, देखिए मैं आपको और दिखाने का प्रयास करता हूं, ये और एक आर्टिफैक्ट है, ये देखिए, ये भी वहीं से निकला है, उसी डिस्प्यूटेड साइट का है। और ये देखिए, ये इसमें आपको नीचे ये द्वारपाल बने दिख रहे हैं, इसे गेट कीपर बोलते हैं। द्वारपाल हमारे यहाँ बनाए जाते थे दरवाजे पे, ये द्वारपाल बने हुए हैं। और ये पूरा आर्किटेक्ट जो है ये हिंदू आर्किटेक्ट है। और ये ये किसी मस्जिद में कैसे हो सकता है भाई? मस्जिद में कैसे हो जाएगा? क्या कोई द्वारपाल बनाएगा क्या हिंदुओं के? ये ये सारे भगवान वगैरह बनाएगा क्या? और ये सारे कमल के फूल और ये बेल वगैरह बनाएगा क्या? तो ये कैसे हो जाएगा, है ना? ये थोड़ा सोचने वाली बात है। आगे बढ़ते हैं। दिसंबर 1992 से छह महीने पहले यानी जुलाई 1992 में एसपी गुप्ता साहब, वाईडी शर्मा और के एम श्रीवास्तव व अन्य आर्कियोलॉजिस्ट, जो बहुत सीनियर आर्कियोलॉजिस्ट थे, उन सीनियर आर्कियोलॉजिस्ट ने 40 और 40 और ऐसे विरूपण लक्षण खोजे जो कि पहले नहीं मिल पाए थे, बीबी लाल साहब से जो छूट गए थे। ये देखिए, ये मैं आपको उसका लार्ज इमेज दिखा रहा हूँ द्वारपाल। अब आपको शायद बहुत क्लियर दिख रहे होंगे। ये द्वारपाल हैं जो मैं अभी आपको दिखा रहा था। ये उसका लार्ज इमेज है, एनलार्ज इमेज है, ठीक है। ये साफ दिख रहा है आपको, ये द्वारपाल वहाँ चौखट पे बने हुए थे। तो ये चौखट कहाँ से आ गई, ये चौखट खुदाई में कैसे निकल आई, ठीक है। Let's come back to topic.
चालीस और जब 6 दिसंबर 19, ये जो बात बता रहे हैं हाई कोर्ट के ऑर्डर पे, बहुत पहले 84 के आसपास की शायद कुछ बात है, तब के थे। और इसके बाद में 6 दिसंबर 1992 से 6 महीने पहले जुलाई 1992 में एसपी गुप्ता, वाईडी शर्मा, के एम श्रीवास्तव और अन्य जो सीनियर आर्कियोलॉजिस्ट थे उनके साथ में जब इन, इन्होंने इसको खोजना शुरू किया तो 40 और ऐसे साक्ष्य मिले जिनसे कि ये साबित होता था कि यहाँ मंदिर था। ये ऐसा हाई कोर्ट में रिपोर्ट सबमिट है, ये हाई कोर्ट के कहने पर ही हुआ, ठीक है। जो बीबी लाल जी ढूंढ नहीं पाए थे, ये सभी विवरण 10वीं शताब्दी से पहले के हैं, सारे जो हैं 10वीं शताब्दी से पहले के हैं। ये और दिखाता हूं आपको मंदिर जो खुदा था, ये देखिए, ये मंदिर की खुदाई जब हमने खुदाई जो हुई थी, ये उस खुदाई के कुछ फोटोग्राफ्स है, इसको देखिए। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं। इसमें और भी चीज़ें जो पाई गई थी, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि खुदाई हुई कैसे थी। ये है वो खुदाई का सीन, ये देखिए, ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जब खुदाई करी थी, इस तरह से खुदाई करी थी, ये पूरी अलग अलग अलग, और ये सब हाई कोर्ट में डॉक्यूमेंटेड है। ये सारी फोटोग्राफ्स हाई कोर्ट में अवेलेबल हैं, हाई कोर्ट में जमा की गई हैं, एएसआई की वेबसाइट पे भी आपको मिल जाएंगी, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको मिल जाएंगे। ये कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है इसके अंदर जो कि हमें ना मिले या जो हम, जिसे हम नहीं ढूंढ पाए, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है। इसमें एक चीज़ और ख़ास थी कि जब इन्होंने ये सब ढूंढा तो उसमें इन्हें व्हील्स भी मिले, जो कोणार्क टेम्पल में जो व्हील्स लगे हुए हैं उसी तरह के व्हील्स और भी पाए गए। और क्या-क्या मिला ये भी देख लेते हैं। ये देखिए खुदाई में ये भी कुछ मिला, ये आपको दिख रहा है, ये एक मूर्ति थी, इसका संभवतः ये पैर था या क्या था। ये तमाम ऐसे आर्किटेक्ट आर्टिफैक्ट्स मिले हैं, आर्टिफैक्ट्स, जिनसे कि ये साबित होता है बार-बार कि ये जो है हिंदू मंदिर वहाँ था। इससे बहुत क्लियर कट साबित होता है। जैसे आपको द्वारपाल दिखा चुका हूँ, ऐसे कई सारे और ये देखिए और भी कई सारे मिलते चले जाएंगे। ये इसके बारे में अभी हम बात करेंगे, इसको रोक लेते हैं जी। तो वहाँ पर मैंने आपको बताया जैसा कोणार्क मंदिर है वैसे मंदिर में तमाम व्हील्स भी पाए गए। एसपी गुप्ता जी ने आगे कहा यहाँ बहुत सारे सबूत मिले हैं, जैसा कि कंगनी, जो कि डेकोरेट हम करते हैं किसी विंडो या डोर के अगल बगल जो होता है उसको कॉर्निसेस बोलते हैं। कंगनी, पिलर, मोल्डिंग्स और डोर जैम्स, ऐसे कई सारी चीज़ें मिली हैं जिनसे कहीं संदेह ही नहीं रह जाता कि यहाँ मंदिर नहीं था। ऐसा कोई संदेह किसी प्रकार से नहीं रह जाता, ये क्लियर हो जाता है कि मंदिर था। एसपी गुप्ता जी ने 250 से अधिक पत्थर के पत्थरों के मिलना बताया, जिसमें हरि विष्णु ये देखिए हरि विष्णु जिसकी मैं बात कर रहा हूं, ये हैं वो हरि विष्णु राइटिंग्स। ये पत्थर का एक टुकड़ा था जो वहीं से मिला था। थोड़ा ऐसे लूं तो ज़्यादा अच्छे से दिखेगा। ये पत्थर का टुकड़ा है जो कि टूट गया था और ये बाबरी मस्जिद से मिला है। तो ये वो पत्थर का टुकड़ा है जिसपे हरि विष्णु के श्लोक लिखे हुए हैं, जो कि देवनगरी में लिखे हुए हैं। आशा करता हूं आप सबको दिखाई दे रहा होगा। ये हरि विष्णु का श्लोक लिखे हुए हैं, वो पत्थर हैं जो आपको अयोध्या से मिले थे। ये तमाम ऐसे ऐसे ढाई सौ ढाई सौ ऐसे और चीज़ें मिली। एसपी गुप्ता और उनकी पूरी जो टीम थी उसको, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की, उनको ये तमाम सारी चीज़ें मिली। अब देखते हैं, एक बड़ी मज़ेदार बात है, 15 दिसंबर 1990 वो कौन-कौन से और आर्किटेक्ट्स थे वो देखना चाहेंगे। ये देखिए, ये भी उन्हीं साइट से मिले हुए हैं। ये सभी उन्हीं साइट से जो मूर्तियां रही होंगी उनको जो तोड़ा गया होगा ये तभी के हैं। ये सभी चीज़ें उस साइट से मिली हैं जो जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, जिसे हम राम मंदिर कह रहे हैं। और ये देखिए, ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने खुदाई करी। अभी मुझे ये समझ में नहीं आता, ये क्या नीचे किसी ने जाकर ये चीज़ें दबा दी क्या रातों रात? ऐसा तो नहीं पॉसिबल है ना, रातों रात तो नहीं दब सकती। तो अब तो तमाम ऐसी चीज़ें आ गई जिससे क्लियर कट मालूम चल जाता है कि, कितना साल पुराना है, वो भी कार्बन डेटिंग वगैरह भी सब हो गई है। 15 दिसंबर 1990 इंडियन एक्सप्रेस में एक आर्टिकल छपा था जिसमें कि डिप्टी सुपरिंटेंडेंट आर्कियोलॉजिस्ट जो थे, जो इस टीम में थे, अकेले मुसलमान थे जो इस टीम में थे और डेप्यूटी सुपरिंटेंडेंट की वो पोस्ट पर थे, उनका नाम था के के मोहम्मद। उन्होंने क्या कहा, के के मोहम्मद साहब कहते हैं कि मैं बार बार दोहराता हूं, पूरी जिम्मेदारी के साथ कहता हूं कि वहां मंदिर था, मैंने खुद खुदाई कराई है और स्तंभ यानी पिलर्स देखे हैं। बतौर मुसलमान मैं कहता हूं कि जैसा हमारे लिए मक्का है वैसे हिंदुओं के लिए राम जन्मभूमि है। ये कौन कह रहा है? के के मोहम्मद साहब कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, आप नहीं कह रहे, कोई हिंदू नहीं कह रहा। के के मोहम्मद साहब जो डिप्टी सुपरिंटेंडेंट थे इस टीम के, उनका ये कहना था, वो मुसलमान है, उनका ये कहना है कि इसमें कोई संदेह नहीं रह जाता कि वहां राम मंदिर था। कोई सज्जन कह रहे हैं कि आवाज़ नहीं आ रही है। सर, आवाज़ के लिए मैं प्रयास कर रहा हूं कि आप सबको आवाज़ अच्छी से अच्छी आए। चलिए, अब की बार शायद आवाज़ आपको, यदि आवाज़ कम हो तो कृपया कर बता दीजिएगा कि आवाज़ कम हो रही है। <clears throat> जी, अब शायद आवाज़ सही आ रही होगी, है ना। तो हम कहाँ बात कर रहे थे? हाँ, के के मोहम्मद साहब की हम बात कर रहे थे कि के के मोहम्मद साहब ने भी, जो डिप्टी सुपरिंटेंडेंट थे, उन्होंने इस बात को कहा कि यहाँ कोई निसंदेह यहाँ मंदिर ही था, कुछ और नहीं था।
मार्च दो हज़ार, मार्च पाँच दो हज़ार तीन में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सो मोटो कमीशन का गठन किया और खुदाई कर सत्य की खोज के लिए उन्होंने आदेश दिया, जिसकी रिपोर्ट बीबी लाल और प्रोफेसर एस पी गुप्ता जी की रिपोर्ट से बिल्कुल मेल खाती है, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। ये 2003 में, यानी कि बाबरी मस्जिद डिमोलिशन के बाद जो और जो उन्होंने खुदाई करवाई, हाई कोर्ट ने करवाई, उसमें भी बार बार टाइम एंड अगेन ये बार बार साबित हुआ कि ये जो मंदिर है, ये मंदिर यहाँ पर था। अब आते हैं जो मैंने अभी आपको पत्थर दिखाया था, वो पत्थर क्या है और उस पत्थर में क्या लिखा हुआ है, है ना। तो जिस स्लैब पर देवनागरी में 20 लाइनें लिखी हुई हैं, उस स्लैब पर जो अभी मैंने आपको दिखाया था उस पर 20 लाइनें लिखी हुई हैं, जिस पर जिसको कि प्रोफेसर अजय मित्र शास्त्री, प्रोफेसर अजय मित्र शास्त्री जो एक नागपुर यूनिवर्सिटी के एचओडी रहे हैं और बहुत बड़े जानकार रहे हैं, उन्होंने जो ट्रांसलेट किया, वो ट्रांसलेट करने पर जो पंद्रहवीं लाइन में जो लिखा हुआ है वो मैं आपको बताता हूं। खूबसूरत विष्णु हरि का भव्य मंदिर, एक और फोटोग्राफ मेरे पास में आ गई है, आपको एक बार बीच में दिखा देता हूं, इसको बीच में रोक कर दिखा रहा हूं। ये देखिए, ये देखिए, ये भी, ये सब राम मंदिर की डिस्प्यूटेड साइट से मिला है, जो राम मंदिर की साइट है वहां से मिला हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जो पत्थर जो मिला, जिस पर देवनागरी में जो इंस्क्रिप्शन है, जिसमें देवनागरी में लिखा हुआ है, उसकी पंद्रहवीं लाइन पर लिखा हुआ है कि यहाँ खूबसूरत विष्णु हरि मंदिर था। ये देखिए, ये है वो पत्थर, ये देखिए, ये है देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा हुआ, ये पूरा पत्थर है। आप इसको खुद भी पढ़वा सकते हैं, ये आपको गूगल पे भी मिल जाएगा, सब जगह मिलेगा, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो नहीं मिले। यहाँ देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा हुआ पंद्रहवीं लाइन पे जो लिखा हुआ है वो क्या लिखा है वो देखिए। वे हरि विष्णु का भव्य मंदिर अयोध्या में बनाया गया। भव्य मंदिर इससे पहले, इतना भव्य मंदिर इससे पहले कभी किसी राजा ने नहीं बनाया था। उन्नीसवीं लाइन में लिखा है, इसी पत्थर की उन्नीसवीं लाइन में लिखा है, भगवान राम ने बाली का वध कर दशानंद यानी रावण को मारा। भगवान राम ने बाली का वध कर दशानंद को मारा, ये भी इसमें लिखा हुआ है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स, ये सारी चीजें बार बार हम इसको कितनी बार देखें, एक ही चीज बताती हैं कि वहां पर राम मंदिर था। अब बात यह आती कि यदि राम मंदिर था तो ये जो है किस प्रकार से हुआ, मस्जिद कैसे आ गई, ये भी हमने आपको बता दिया। इसमें तुलसीदास जी से लेके सभी का जो है वो था कि एक ही मत है सबका, और वो मत यही है कि आप जो है राम मंदिर जो है वो तोड़कर जो है एक मस्जिद बनाई गई। ये बहुत क्लियर हो जाता है, बार बार क्लियर हो जाता है और इसमें आ, कोई वो बचती नहीं है, आ, किसी भी प्रकार की आ, ये नहीं बचता इसमें कोई गुंजाइश कि यहाँ राम मंदिर था या नहीं था। ये बहुत क्लियर कट है। मेरे साथ में आज मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के बार एसोसिएशन के सचिव वीरेंद्र पाल जी। तो इस सब के बावजूद जो राम मंदिर की जो स्थिति आज वो ये है कि आज भी कुछ वकील ऐसे हैं जो बोलते हैं 2019 के बाद की तारीख दे दीजिए। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, आप किसी भी पार्टी से बिलोंग करते हो, मैंने पहले भी बोला ये पार्टी का मुद्दा नहीं है, किसी भी पार्टी से हो, कुछ भी हो, आपकी कोई भी राजनीतिक महत्वाकांक्षा हो, कम से कम मंदिर के मामले में तो ना बोलें।
हाँ नितिन जी,
पाल साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। वीरेंद्र साहब आ, हमारे साथ जुड़ गए हैं वीरेंद्र पाल साहब जो मध्य प्रदेश बार एसोसिएशन के सचिव हैं और अच्छी खासी इनको वकालत में नॉलेज है और आज ये हमसे जो इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो फैसला हुआ था राम मंदिर का उसके बारे में कुछ बताना चाह रहे हैं हमें। सर स्वागत है आपका, बताइए सर।
पहले तो नितिन जी आप एक टीका और लगाइएगा, आज तो बिल्कुल भगवा हो रहे हो, क्या बात है। <laughs>
सर आज बार बार श्री राम का नाम आना था तो एक तरह से पूजा ही थी कि एक घंटे बैठ के करनी थी, तो मैंने कहा पूजा की ड्रेस में ही कर लेता हूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
राम नाम की चतरिया ओढ़ करके ही राम नाम लिया जा रहा है। नितिन जी आप बहुत अच्छा कार्यक्रम कर रहे हैं, मैं बहुत देर से देख रहा हूँ, लगातार देख रहा हूँ, ऑफिस में बैठ करके भी देख रहा हूँ, सारे तथ्य आपने रखे हैं।
जी जी सर।
इसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट का तीन जजेस की खंडपीठ का फैसला था, जिसमें एक अग्रवाल साहब थे, डीवी शर्मा साहब थे और एक खान साहब थे।
जी जी
इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो फैसला आया उसमें रामलला विराजमान के नाम से एक पिटीशन थी, एक पक्षकार थे रामलला विराजमान, और रामलला विराजमान के पक्षकार को जिस स्थान पर रामलला स्थापित हैं उस स्थान को रामलला विराजमान को दिए जाने का निर्णय किया गया, और राम चबूतरा और सीता रसोई का जो स्थान था उस स्थान को निर्मोही अखाड़े को दिए जाने का आदेश दिया गया, और बाकी की जो भूमि थी वो तीसरे पक्षकार जो सुन्नी वक्फ बोर्ड है उसको दिए जाने का ऑर्डर किया गया।
जी।
ये इलाहाबाद उच्च न्यायालय का फैसला था, लेकिन इलाहाबाद उच्च न्यायालय को इस प्रकार से भूमि को आवंटन किए जाने, बंटवारे किए जाने का फैसला नहीं दिया जाना चाहिए था। इसमें मैं एक खास बात आपको बता दूं कि सामान्य तौर पर जो ट्रायल होता है वो डिस्ट्रिक्ट जज के न्यायालय में होता है ट्रायल, लेकिन स्पेशल ट्रायल के तौर पर इसको इलाहाबाद उच्च न्यायालय में ट्रायल कराया गया इसका, और इलाहाबाद उच्च न्यायालय में जब इसका ट्रायल स्पेशल ट्रायल के तौर पर कराया गया तो उसमें ये इशू नहीं था।
हम्म।
कि ये भूमि क्या तीनों पक्षकारों की होकर के इसका बटांकन किया जाएगा और इसका बंटवारा किया जाएगा। इस बिना इशू के जब इसको बंटवारा किया गया, ये इस फैसले में गलत इस इस पॉइंट पर यह फैसला गलत था। बाकी की जो उन्होंने जो फैसला दिया तीन चीजों को लेकर के, पहली चीज राम के अस्तित्व को स्वीकार किया गया, दूसरी चीज जिस स्थान पर रामलला विराजमान है उस स्थान को रामलला का जन्मस्थान मान, माना गया और उसे आताताइयों को द्वारा तोड़ करके वहां मस्जिद बनाए जाने की बात कही गई।
जी।
इन चीजों को माना और आज भी उनके द्वारा यह माना गया कि वहां पर किसी भी प्रकार का आ, मुस्लिम आ, कोई हस्तक्षेप नहीं था और पुरातत्व की उस रिपोर्ट को भी उन्होंने आधार माना जिसके आधार पर यह कहा गया था कि यहाँ मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाई गई थी।
हम्म। हम्म।
तो उनका इस पॉइंट पर पूरा फैसला सही था, लेकिन जो बटांकन का जो फैसला किया था वो फैसला निश्चित तौर पर उसको मैं सहमत नहीं हूं उस फैसले से, और उसको रामलला विराजमान की तरफ से और निर्मोही अखाड़े की तरफ से उसको सर्वोच्च न्यायालय में इस पॉइंट पर चुनौती भी दी गई है इस पॉइंट पर।
हम्म।
वैसे आप बहुत अच्छा कर रहे हैं नितिन जी, बहुत बहुत बधाई हो आपको। और आज तो वेशभूषा बिल्कुल रामलला वाली है, बहुत अच्छा लग रहा है आज।
सर थैंक यू. जी जी शुक्रिया सर। सर इसमें एक पॉइंट और आ रहा है, अभी मैं एक इंटरव्यू देख रहा था तो शिया वक्फ बोर्ड के जो चेयरमैन हैं उनका कहना था कि ये ज़मीन हमारी है और कोर्ट से डिसाइड हो चुका है कि ज़मीन हमारी है, हमारे फेवर में फैसला आ चुका है।
जी।
इसके बावजूद ये जब ये अपील करने गए थे सुन्नी वक्फ बोर्ड, तो इन्होंने बाकायदा एक एग्रीमेंट उनसे कर लिया था और उनको बाकायदा पैसा दे दिया था कि ज़मीन हमारी है और उन्होंने इस एग्रीमेंट को मान लिया था। तो ये सुन्नी वक्फ बोर्ड की तो प्रॉपर्टी रही नहीं, ये प्रॉपर्टी तो शिया वक्फ बोर्ड की है। तो जब शिया वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी है तो इसमें तो शिया वक्फ बोर्ड डिसाइड करेगा, इसमें सुन्नी वक्फ बोर्ड का तो दखल ही नहीं होना चाहिए।
देखो, ये प्रॉपर्टी ना तो सिया वक्फ बोर्ड की है ना सुन्नी वक्फ बोर्ड की है। ये सनातन परंपरा, सनातन धर्म की सनातन परंपरा के अनुसार ये सारी की सारी भूमि सनातन सनातनियों की है और इस भूमि पर जो भी आक्रमण करके करने के लिए आया है वो सिर्फ एक आक्रमणकारी है और आक्रमणकारी को कभी भी किसी प्रकार के पोजीशन का अधिकार नहीं है, ना उसको भूमि पर किसी प्रकार का ए, उसके अतिक्रमण को स्वीकार किए जाने का अधिकार है।
ओके।
तो ये जमीन हमारी है, इस जमीन पर हमारा रक्त बहा है, इस जमीन को प्राप्त करने में हमारा संघर्ष रहा है। एक आक्रमणकारी आकर के अगर दस दिन बाद आके कहता है कि इस भूमि पर हम, हमारी भूमि है और ये हमें दी जाए, कतई नहीं है। उनने, उनके शासकों ने जिस प्रकार से कब्जा करने की कोशिश की, हमारी अस्मिता को चोट पहुंचाने की कोशिश की, हमारे सम्मान को चोट पहुंचाने की कोशिश की और हमें लज्जित करने की जो कोशिश की, ये सिर्फ उसी परंपरा को आगे बढ़ाने वाले लोग हैं। ईमानदारी की बात यह है कि सुन्नी और सिया दोनों ही वक्फ बोर्डों को अपनी बात को पीछे हटना चाहिए और भारत के सांप्रदायिक सद्भाव को बरकरार रखने के लिए इस पर से अपने सारे दावे वापस ले लेना चाहिए और सिर्फ ये जगह राम जन्मभूमि के लिए दे दी जानी चाहिए और रामलला का मंदिर बनाए जाने में उनको अपना योगदान देना चाहिए। एक अच्छी बात होगी और ये इसको स्वीकार भी करना चाहिए। ये सारी की सारी लड़ाई सिर्फ कुछ लोगों के द्वारा प्रायोजित है। जैसा कपिल सिब्बल जी की अदालत में जो दलील थी, उससे स्पष्ट प्रतीत होता है कि ये कांग्रेस और नेहरू परिवार की ओर से प्रायोजित लड़ाई है, इसमें किसी भी कीमत पर राम मंदिर नहीं बनने देना चाहते।
बिल्कुल साहब, बिल्कुल। मैंने भी पिछले वीडियो में यही रिक्वेस्ट करी थी सारे मुसलमान भाइयों से कि कृपया करके आप जो है उस जगह को दे दें। तो कई लोगों का ऐसा कहना था कि भाई इतनी रिक्वेस्ट की क्या ज़रूरत है, तो उस, हम तो वैसे भी बना लेंगे। तो निसंदेह हम वैसे भी बना लेंगे, ये बात ठीक है। अब पॉपुलेशन ज़्यादा सब कुछ है, लेकिन हिंदू कभी भी जो है कानून से हटकर बात नहीं करता। हम लोग कानून को मानते हैं, जो लॉ ऑफ लैंड है उसको मानते हैं। और जो हमारा कहना है वो ये है कि सब कुछ अच्छे से हो जाए, प्यार मोहब्बत से हो जाए। ये एक मौका है मुसलमान भाइयों के पास भी दिल जीतने का, क्योंकि देखिए उनके लिए इस जगह की इतनी वैल्यू नहीं है। उनके लिए एक नॉर्मल सी मस्जिद है, वो कहीं भी बन सकती है। और हमारे लिए क्योंकि जन्मस्थान है, इसलिए हमारे लिए इसकी वैल्यू मक्का जैसी हो जाती है, या जेरूशलम जैसी हो जाती है, या वेटिकन सिटी जैसी हो जाती है।
उनके लिए
तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जी सर,
उनके लिए जगह की वैल्यू नहीं है, वास्तव में जगह की वैल्यू हमारे लिए, इसीलिए तो वो दावा कर रहे हैं।
बिल्कुल। तो ये तो सर जबरदस्ती अटकने वाली बात हो गई ना।
आप अगर इस, आप इस जगह पर, आप अगर इस जगह पर वैल्यू को छोड़ दीजिए तो वो भी या कुछ नहीं करेंगे। वो आपको लज्जित करने की जो परंपरा है, एक व्यक्ति कभी भी किसी के ऊपर जब कब्जा करता है या उसको गुलाम बनाता है तो सबसे पहले उसकी अस्मिता पर चोट पहुंचाता है, उसको मानसिक तौर पर गुलाम बनाता है।
बिल्कुल।
ये जो धर्म स्थानों को तोड़ने का जो षड्यंत्र है या जो तोड़े जाने की जो परंपरा है, वो आपके ऊपर मानसिक तौर पर आक्रामक होने को साबित करने की चीज है।
हम्म।
अदरवाइज कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आप किसी भी प्रकार से कहीं आना चाहते हैं, शासन करना चाहते हैं, तो आपको किसी के धर्म स्थान तोड़ने की जरूरत नहीं है, बल्कि लोगों का दिल जीतने की जरूरत है और उनके लिए अच्छी योजना बनाए जाने की जरूरत है। ये जो मैंने कल जो बताया था कि सोमनाथ जी के मंदिर को पांच बार विध्वंसित किया गया और उन लोगों के द्वारा विध्वंसित किया गया जो इस देश पर आक्रमण करना चाहते थे।
हम्म। हम्म।
चाहे सातवीं शताब्दी में विध्वंसित किया गया उसको, फिर बारहवीं दसवीं शताब्दी में विध्वंसित किया गया उसको, फिर ग्यारहवीं शताब्दी में विध्वंसित किया गया उसको, और लगातार भारतीय राजाओं के द्वारा उसको बनाया गया।
हम्म।
आप ये देखिए कि कितना महत्वपूर्ण है वो स्थान कि बारह ज्योतिर्लिंगों में से पहला ज्योतिर्लिंग है। भगवान चंद्रदेव ने स्वयं उनकी स्थापना की है सोमनाथ की। तो ये जमीन उनके लिए कतई महत्वपूर्ण नहीं है, वो आपके लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए वो उस पर कब्जा जमाना चाहते हैं और आपकी हमेशा आपको परेशान करना चाहते हैं और आपको नैतिक रूप से हराना चाहते हैं।
हम्म हम्म।
इसके पीछे बस बात इतनी सी, और आपको चैन से नहीं बैठे रहने देना चाहते हैं, ये स्थिति है।
तो सर सांप्रदायिक सौहार्द तो जो है इनको भी अपनी आ, उसके तरफ से बढ़ाना चाहिए। जब इनको मालूम है ये चीज़ हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसमें अटकने की जगह इनको छोड़ देना चाहिए।
मैं नितिन जी, तुलसीदास जी ने रामचरित मानस में एक दोहा कहा, एक चौपाई कही है, मैं आपको उसको उद्धृत करता हूं। जब तीन दिन तक भगवान राम समुद्र के सामने खड़े होकर के और मार्ग तलाश रहे थे, जब मार्ग नहीं मिला था तो उन्होंने एक चौपाई, एक दोहा कहा है, विनय न मानत जलद जड़ गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय में होए न प्रीत।
जी। हम्म।
तो आप समझ लीजिए, प्रीत के लिए जब तक भय नहीं होगा तब तक प्रीत होने वाली नहीं है।
हम्म।
अब भय आप कैसे उत्पन्न करेंगे ये आपकी बात है, सोचने वाली बात है, समझे।
जी। नहीं, मेरे ख्याल से सर इसमें तो बहुत क्लियर कट है और ये एएसआई की रिपोर्ट्स जो हैं जिस पर हम चलते हैं उसमें बहुत साफ हो जाता है कि यहाँ मंदिर था, और तमाम जो लिटरेचर्स हैं उसमें भी बहुत साफ हो जाता है कि यहाँ मंदिर था। इसमें कोई डिस्प्यूट तो सर मंदिर था, इसमें तो कोई डिस्प्यूट है ही नहीं। जब मंदिर था डिस्प्यूट नहीं है, तो इसके बाद इसमें किस बात का डिस्प्यूट हम लड़ रहे हैं और किस बात के लिए?
कोई डिस्प्यूट नहीं है,
और बात होती है कि साहब रोज सुनवाई होगी, उसके बाद 2018 की तारीख दे दी जाती है, ये तो बड़ा अन्याय नहीं हो रहा आपके हिसाब से?
कोई डिस्प्यूट नहीं है। सिर्फ डिस्प्यूट इस बात का है कि आप ये मान रहे हैं कि वो आपके भाई हैं।
हम्म।
अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा दिया इस देश में, तो मुगल आक्रमणकारियों को भारत छोड़ने का नारा क्यों नहीं आया इस देश में?
बिल्कुल ठीक है, ये बात भी ठीक है क्योंकि
अंग्रेज आक्रमणकारी थे तो मुगल भी आक्रमणकारी थे ना।
जी जी।
तो जब बस जो आपने जो वो जो राजनीति में आकर के, सत्ता में आकर के उन्होंने जो योजना बनाई, उसमें सांप्रदायिक सद्भाव की योजना जो बनाने की बात है ना, भाई भाई वाला जो बात बात जो आई, भाई भाई वाली बात के कारण से ये सारी की सारी समस्या उत्पन्न हो गई।
जी।
भाई जब कहने की बात करेंगे तो बंटवारा भी करना पड़ेगा, हिस्सा भी करना पड़ेगा आप। और जब आप आक्रामककारी मानेंगे, इस देश पर आक्रमण करने वालों की श्रेणी में रखेंगे,
जी जी जी। नहीं सर, अगर बंटवारे और हिस्से की बात होती है तो बंटवारा तो पहले हो चुका है ना, अब किस चीज का बंटवारा होगा?
ये सारे डिस्प्यूट, ये ये सारे डिस्प्यूट नेहरू जी को उस दिन तय कर देना चाहिए थे कि अयोध्या, मथुरा और काशी के बारे में भी डिसाइड कर देना चाहिए था। जब पाकिस्तान सरी का एक भूभाग दे दिया गया तो अयोध्या, मथुरा और काशी को क्यों छोड़ा गया?
जी।
इस मुद्दे को उस दिन भी निपटा देना चाहिए था।
जी।
ये विवाद तो उस दिन भी था ना, लेकिन जानबूझ करके नहीं निपटाया गया।
करेक्ट। बिल्कुल।
मैं कहता हूं इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो हमें, जो ब्रिटेन की संसद में पास हुआ था 10 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, उसमें स्पष्ट कहा है कि जो हिस्सा मुसलमानों के द्वारा नियंत्रित होगा, जिस पर मुसलमान नेतृत्व करेंगे वो पाकिस्तान कहलाएगा, और जो हिस्सा हिंदुओं के द्वारा नियंत्रित किया जाएगा वो हिंदुस्तान कहलाएगा, हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र होगा।
बिल्कुल। जी। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन उसके बावजूद भी हिंदू राष्ट्र घोषित नहीं किया गया आपके नेहरू के द्वारा।
जी सर, एक्चुअली यही तो बात है।
तो अब ये तो पूरी पॉलिसी है यार
और 1970 के आसपास आकर इन्होंने जो है उस हिंदू राष्ट्र को उठा के सेक्युलर कर दिया, जबकि एक्चुअली एक मुस्लिम राष्ट्र था और एक हिंदू राष्ट्र था।
उन्नीस सौ नाइनटीन नहीं, उसकी एक मैं आपको विशेष बात बताऊं, जब भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव कैंसिल कर दिया गया इलाहाबाद उच्च न्यायालय के द्वारा, जब उन्होंने इमरजेंसी लगा दी गई, जब सारे मौलिक अधिकार इस देश में सस्पेंडेड थे, तब इमरजेंसी के दौरान 1976 में इमरजेंसी के दौरान संसद में इस बात का प्रस्ताव पारित किया गया, समाजवाद धर्मनिरपेक्ष नाम का शब्द जोड़ा गया।
जी। हम्म। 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 हम्म।
मैं यहाँ एक चीज और कोट करना चाहता हूं, आपको बताना चाहता हूं नितिन जी कि
हम्म। जी।
इंदिरा जी ने सबसे पहले प्रस्तावना में संशोधन के लिए एक बिल लाई गई। वो बिल जो आया तो वो उस बिल को जो पास हुआ उसको सात सदस्यीय खंडपीठ थी सर्वोच्च न्यायालय की, जस्टिस सीकरी के नेतृत्व में।
जी। हम्म।
जस्टिस सीकरी ने कहा कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में कोई संशोधन नहीं किया जा सकता और उन्होंने उसको मना कर दिया।
हम्म। हाँ।
उसके बाद उन्होंने जस्टिस ए एन रे को तीन जजेस की को छोड़ करके, सीनियरिटी को छोड़ करके उनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया और फिर वो संशोधन लेकर के आई इस बात का, और उसके बाद फिर वो सर्वोच्च न्यायालय जो पास हुआ और सारी की सारी चीजों पर उस पर वो सारे जितनी चीजें जस्टिस सीकरी के समय में चैलेंज की गई थी वो सारी की सारी चीजें, एक बड़ा विषय है, वो सारी की सारी चीजें बदली गई और उनको बदलवाया गया।
हम्म। ओहो। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये पूरी पॉलिसी के तहत हुआ।
मैं, मैं अगर हमको सेक्युलर बनाना है तो हम सीनियरिटी को देखेंगे, हम को नहीं देखेंगे, हम किसी को भी उठा के उस व्यक्ति को बना देंगे जो हमारे कहने से चलेगा या जो हमारे चरणों में पड़ा रहेगा, उसको हम पे बैठा देंगे क्योंकि वो हमारे हिसाब से काम करे।
यस, ये पॉलिसी है। सबसे पहले एक व्यक्ति को ये बताना कि वो बहुत योग्य है और वो बिठा तो हम ही रहे, फिर उसके बाद उस व्यक्ति से इस बात का फैसला कराना कि आप हमारे पक्ष में फैसला करिए। तीन जजेस की खंडपीठ, तीन जजेस की सीनियर,
विवेक त्यागी जी, जय जय श्री राम, हर हर महादेव। जरा मेरे को वीडियो रिक्वेस्ट भेजिए विजय विवेक त्यागी जी, आपसे रिक्वेस्ट है। जी सर जी, आप कंटिन्यू कीजिए।
तो तीन जजेस की सीनियरिटी को खत्म करके जस्टिस ए एन रे को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया गया और फिर ये सारा का सारा प्रस्ताव पास हुआ। मैं यही कह रहा था कि ब्रिटेन का एक राजा होता है, ऐसे ही नेहरू गांधी खानदान अपने आप को भारत का राजा समझता है और वो कभी नहीं चाहता कि भारत में हिंदूवादी परंपराएं, हिंदूवादी ताकतें और सनातन परंपरा पूरी तरीके से ताकत में रहे।
जी।
इस कारण से वो लगातार इस बात का षड्यंत्र करते रहते हैं कि किसी भी प्रकार से ये सारी चीजें रोकी जाए। तो मैं आपको बताया कि 1947 में आपने हिंदू राष्ट्र घोषित नहीं होने दिया और इंदिरा जी ने आकर के 1976 में उसको धर्मनिरपेक्ष कर दिया।
हम्म। हम्म।
एक और मैं खास बात आपको बताना चाहता हूं, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र होता है, व्यक्ति नहीं होता।
हम्म।
व्यक्ति या तो धर्म या व्यक्ति या तो नास्तिक होगा या आस्तिक होगा।
बिल्कुल, या बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो, तो कोई भी व्यक्ति जो एक धर्म को मानने वाला, आप बता दीजिए ना, एक प्रश्न हमेशा रहता है कि सोनिया जी, इंदिरा जी, राजीव जी किस धर्म को मानने वाले हैं? इनने आज तक इस बात की घोषणा नहीं की है कभी सार्वजनिक मंच पर कि किस धर्म को मानने वाले लोग हैं, वो उस परंपरा का कहां तक निर्वाह करते हैं।
तो इसलिए मेरा कहना
सर मेरी तो इनसे भी रिक्वेस्ट है, मेरी तो सारे कांग्रेसियों से रिक्वेस्ट है और इनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है, मेहरबानी करके ये राजनीतिक मुद्दा नहीं, कम से कम राम का मंदिर, राम की पूजा तो आप भी अपने घर में करते होंगे ना, सारे कांग्रेसी भी करते होंगे ना, तो राम के मंदिर मामले में तो कम से कम एक साथ हो जाइए, कम से कम राम के मामले में तो एक रहे।
वो तब तक करते हैं पूजा, वो राम की पूजा जब तक करते हैं जब तक कांग्रेस की तरफ से विरोध नहीं है। अगर कांग्रेस की तरफ से विरोध आएगा तो राम की पूजा भी बंद कर देंगे।
<laughs> ठीक कह रहे हैं सर।
कल हमारे कांग्रेसी मित्र ने लिखा कि भगवान श्री कृष्ण और गांधी जी और सोनिया गांधी, ये तीन लोग वो हैं जिन्होंने सत्ता को छोड़ दिया।
सर
तो मैंने कहा भैया भगवान श्री कृष्ण से तुलना तो कम से कम मत करो, बस भैया ये यही निवेदन था।
ओफो, मैंने भगवान के बराबर हो गए,
आप बहुत अच्छा कर रहे हैं।
मैंने हद हो गई, मैंने हद हो गई। नहीं, सोनिया गांधी तो वैसे भी नहीं बन सकती थी सर, क्योंकि विदेशी हैं, भारत के संविधान में ये था ही नहीं, और वो तो राष्ट्रपति महोदय के पास गई भी थी, उन्होंने वहां से लौटा दिया गया था बैरिंग कि आप नहीं बन सकती, ये बात तो तथ्यों पर है और कई नेताओं ने इस बात को कहा है और इन्होंने कबूला भी है।
नहीं,
सोनिया गांधी जी ने आज तक इस बात का खंडन भी नहीं किया कि नहीं मैं नहीं गई थी और मुझे मना नहीं किया गया, इसका मतलब एक्सेप्ट किया।
लेकिन यस, लेकिन वो इस बात को लेकिन वो इस बात को त्याग के तौर पर प्रस्तुत करते हैं। मैं वही वही मैंने कमेंट लिखा उसमें कि सोनिया जी बनना चाहती थी, सोनिया जी अपनी पार्टी का समर्थन पत्र लेकर के स्वयं प्रधानमंत्री बनने के लिए राष्ट्रपति जी के पास गई थी।
जी
राष्ट्रपति जी ने उनको बताया एक क्लॉज है, सेना की तरफ से एक क्लॉज है, सेना की तरफ से, भारतीय सेना की तरफ से, कि भारतीय सेना कि भारतीय सेना कभी भी किसी भी विदेशी व्यक्ति को संसूचनाएं प्रसारित नहीं कर सकती, और इसीलिए उनने बताया कि आप इस कारण से नहीं बन सकते।
जी बिल्कुल, विदेशी व्यक्ति को जानकारी नहीं दी जा सकती है। जी, मुझे लगता है सिर्फ मुझे ही लाइव नहीं सुनाई दे रहा, हो सकता है शायद आप सबको दे रहा हो।
तो वो जो दो दिन, दो दिन के लिए वो चला था चैप्टर, वो इसीलिए चला था। ये बात वो आज तक ना तो खंडन कर सकते हैं और ना ही इस बात को आज तक वो स्वीकार कर सकते हैं। वो तो सिर्फ त्याग की देवी के तौर पर उनको प्रस्तुत कर रहे हैं और त्याग की देवी के तौर पर उन्हें प्रस्तुत किया जा रहा है, जबकि वो बनने की स्थिति में थी नहीं।
सर जब खंडन नहीं हुआ तो स्वीकार तो हो गया ना, जब खंडन नहीं हुआ तो स्वीकार तो हो गया, मौनम स्वीकृतम,
लेकिन ये बात पूरी <laughs> लेकिन अब कांग्रेस के मित्र इस बात को मानते नहीं।
when you don't defend you accept it ना, मानते तो सर वो भी हैं, बस ऊपरी।
देखिए डॉन को पकड़ना,
जी
नितिन जी एक बात बहुत छोटी सी कहता कहना चाहता हूं मैं, और बहुत गंभीर है।
जी जी सर जी
कांग्रेस को वो मत समझिए जो कांग्रेस दिखाई दे रही है,
जी
गांधी नेहरू परिवार को वो मत समझिए जो वो दिखाई दे रहा है।
जी
इनकी जड़ें बहुत गहरी हैं, षड्यंत्र करने में जरूरत से ज्यादा माहिर हैं, और आप इनकी बातों में और इनको आगे पीछे सारी बातों को जब तक पूरा अध्ययन नहीं करें तब तक उनकी बात पर भरोसा करने की स्थिति नहीं है, क्योंकि ये सत्ता के लिए किसी भी स्थिति में जा सकते हैं, किसी भी कीमत पर जा सकते हैं।
जी जी
लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु का आज तक सरकार की तरफ से किसी प्रकार का कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है और किसी प्रकार से कोई जांच नहीं है।
जी
ये सारे विषय नेपथ्य में हैं।
जी
और मैं कहता हूं कि कांग्रेस कभी भी भारत के भले के बारे में नहीं सोचती, नेहरू गांधी खानदान कभी भारत के भले के बारे में नहीं सोचता। ये जो बात है ऊपर से कहते हैं, इसके पीछे बड़ा षड्यंत्र है।
हम्म।
कल ही वो सलमान निजमी जो घूम रहा था और वो कश्मीर का पृथकतावादी आंदोलन का सिरमौर बना हुआ है, और उनके साथ जो लोग घूम रहे हैं वो सारे के सारे अलगाववादी लोग घूम रहे हैं जो गुजरात के अंदर चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं।
हम्म।
आज ये कैसी भी अगर बात किसी भी एक परसेंट अगर उन्होंने गुजरात की सत्ता कहीं से प्राप्त कर ली तो आप विश्वास रखिए कि गुजरात के लिए और देश के लिए बहुत बुरा दिन होने वाला।
हम्म। सर मुझे तो लगता है गुजरात में इनका इतना बुरा हाल होने वाला है कि धोबी पछाड़ तो वो छोटी बात हो गई, इनकी धोबी की तरह से धुलाई होगी ऐसा लग रहा है कांग्रेस की, कि जो स्थिति अभी इनकी है।
नहीं तो ठीक है, होना भी चाहिए, होना भी चाहिए, लेकिन मैं बता रहा हूं कि जो इनके पीछे जो लोग हैं, जो इनका जो चेहरा है वो चेहरा वास्तविक नहीं है।
हम्म।
इनके जो पीछे जो लोग हैं वो बेहद ही खतरनाक और बेहद ही पृथकतावादी लोग हैं और किसी भी कीमत पर भारत की संप्रभुता को नष्ट करने वाले लोग।
सर क्या लगता है कब तक आ जाएगा राम मंदिर का निर्णय?
नहीं, मुझे तो ये लगता है कि राम मंदिर का निर्णय आने में कोई परेशानी नहीं है। एक बेंच, स्पेशल बेंच बनाई जाए, बना, बना दी जाए और आठ दिन के अंदर निर्णय आ सकता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल आ सकता है।
बिल्कुल, एक अगर ये इतना बड़ा इशू है, इस इशू को हल करने में क्या परेशानी है सरकार को, सर्वोच्च न्यायालय को? उनको एक स्पेशल बेंच बना दें और अगर मंडे से वो काम करना चालू करेगी तो पूरे आर्गुमेंट आठ दिन के अंदर निपट जाएंगे और आठ दिन के बाद फैसला दे सकते हैं।
जी जी जी। हम्म।
कोई बड़ी समस्या नहीं है। बात काम करने की है, बात मुद्दे को निपटाने की है कि जो सामने वाले पक्षकार हैं, जिसके लिए कपिल सिब्बल ने ऑब्जेक्शन लिया कि साहब आप इसको 2019 के बाद रखिए, ये एक एडवोकेट का तर्क नहीं है।
करेक्ट। हम्म। जी।
एडवोकेट का तर्क कभी पॉलिटिकली तर्क अदालत के अंदर नहीं होता। एडवोकेट का तर्क सिर्फ इतना सा होता है कि मुकदमे में कोई कागजात तैयार नहीं है, या मुकदमे में उन्होंने कोई तैयारी नहीं कर पाई, या मुकदमे का कोई जो दूसरा इशू है उस इशू को लेकर के एडवोकेट का तर्क होता है।
सर वो तो दो-
एडवोकेट का तर्क ये नहीं होता कि शिवराज सिंह चौहान को कोई फायदा मिलेगा या NarendraModi जी को कोई फायदा मिलेगा या उनको किसी प्रकार से इस काम से कोई फायदा मिलेगा।
जी।
ये एडवोकेट का तर्क नहीं है कहीं भी किसी भी स्थिति में। तो ये पॉलिसी है कि एनी how उसको सॉल्व नहीं किया जाना चाहिए।
हम्म।
एक दूसरा, उनको मालूम है कि जो फैक्ट्स हैं, पुरातत्व विभाग के जो फैक्ट्स हैं, मौके पर मिले जो फैक्ट्स हैं, ये सारे फैक्ट्स इस बात को मानते हैं कि राम मंदिर वहां था, आक्रमण कर करके राम मंदिर को तोड़ा गया और मस्जिद को स्थापना की गई।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो कांग्रेस ये मानती है पूरी तरीके से कि अगर सर्वोच्च न्यायालय का अभी तक तो क्या है, सर्वोच्च न्यायालय में मामला अटका हुआ है, सर्वोच्च न्यायालय में से अगर फैसला आएगा तो फैसला तो हिंदुओं के पक्ष में ही आना है, राम मंदिर के पक्ष में आना है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि इसमें फैक्ट्स ऐसे हैं।
हम्म।
और जब फैसला आ जाएगा तो इनके पास फिर कुछ बनने बचाने को बचेगा ही नहीं, विरोध करने के लिए बचेगा नहीं, इसलिए वो किसी भी कीमत पर लटकाने की बात करते हैं।
सर इनकी स्थिति तो ये, इनकी स्थिति तो सर ये है ना कि ये तो 2019 मांग रहे हैं, इसके बाद 2019 के बाद कहेंगे 2029 की डेट दे दो।
नहीं नहीं, वो कर, वो चाहते नहीं है ना, वो चाहते हैं कि फैसला जो भी आएगा वो राम मंदिर के पक्ष में आएगा, ये वो जानते हैं। एक दूसरी चीज,
सर वो लोग राम मंदिर कैसे चाह सकते हैं बन जाए जो कहते हैं हिंदू आतंकवादी होता है,
ये ये स्थिति है। दूसरी चीज ये है
जो कहते हैं कि लड़की छेड़ने जाते हैं मंदिर में।
कि ये गलत बात को प्रचारित किया गया उनके द्वारा कि आप ये देखिए कि कि रामलला का जो ताला है वो राजीव गांधी ने खुलवाया। रामलला का ताला राजीव गांधी ने नहीं खुलवाया, रामलला का ताला फैजाबाद की कोर्ट के ऑर्डर पर हुआ था।
नहीं, ये हाई कोर्ट के आदेश पे खुला था। जी, फैजाबाद कोर्ट, सॉरी, हाँ।
और फैजाबाद की कोर्ट का ऑर्डर था, सरकार का काम उसका पालन करना है, करेगी प्रत्येक सरकार पालन, सरकार कैसे रोक सकती है उसका पालन करने से?
हम्म हम्म हम्म। ये झूठ प्रचारित करने वाले ये लोग तो खैर हमेशा से झूठ के दम पर ही लड़े हैं।
तो वो जो गलत जो प्रचारित किया गया वो भी गलत झूठ प्रचारित किया।
लेकिन मेरा तो ये कहना है, बाकी भी जो कांग्रेसी जो देख रहे हो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि देखिए राम भगवान आपके भी हैं, रामलला आपके भी हैं, ये मंदिर आपका भी है, आपके घर में भी आप पूजा करते हैं, मेहरबानी करके पार्टी लाइन से ऊपर उठकर इस मंदिर के निर्माण में सहयोग कीजिए। और मेरे मुस्लिम भाइयों से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि ये जगह आपके लिए किसी भी जो है इम्पोर्टेंस की नहीं है, प्लीज़ इसको छोड़ दीजिए। आपको मस्जिद बनानी है, बिल्कुल सरकार आपको दूसरी जगह जगह दे रही है, मस्जिद बनाइए, हम सब भी आपके साथ में हैं, आप आराम से मस्जिद बनाइए, लेकिन कम से कम हमारे मंदिर के लिए जो हमारी मेन रामलला जन्मभूमि जन्मस्थान है उसको मेहरबानी करके छोड़ दीजिए। तो यही मेरी इन लोगों से रिक्वेस्ट है।
ठीक है,
Thank you sir.
हम्म
जी जी जी, कुछ कह रहे हैं आप?
हाँ बोलिए बोलिए। नहीं नहीं, मैं सिर्फ यही बता रहा था कि पूरा इशू आज आपने रखा है, बहुत अच्छे से रखा है, सारे ऐतिहासिक तथ्य बताए हैं, कंप्यूटर स्क्रीन पर निकाल करके बताया है, लोगों तक पहुंचना बहुत जरूरी है क्योंकि किसी ने भी जजमेंट नहीं पढ़ा होगा।
जी
फेसबुक के माध्यम से सारे लोगों की समझ में आ रहा है कि सारे इशू क्या थे, लोगों तक बात पहुंच रही है और अच्छे अच्छी बात है।
जी।
और आज बहुत बढ़िया प्रयास किया है आपने, आप लगातार प्रयास कर रहे हैं, इसके लिए आप साधुवाद के पात्र हैं। आपने मुझे जोड़ा, मुझे अवसर दिया, इसके लिए भी आप बधाई के पात्र हैं।
सर सर बहुत बहुत धन्यवाद।
आप
असल में सर कल मैंने जो मेरे पास में डाउनलोडेड था, जिस वक्त आया था फैसला उसी समय वेबसाइट पे आ गया था और डाउनलोड किया था। कल मैंने उसको खोल कर देखा तो पचपन सौ पन्ने थे सर वो जजमेंट के।
जी जी
उन्हें देख के मैं घबरा गया, मैंने कहा अब ये तो संभव नहीं है कि मैं पूरा पढ़ पाऊँ, तो मैंने कहा मैंने कहा मैं आपकी मदद ले लेता हूँ, सबसे आसान रहेगा।
जी
और बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए और लोगों को असलियत बताने के लिए, जो सच्चाई है, जो कोर्ट के अंदर जो चल रहा है वो बताने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
Okay, thank you.
Umesh ji नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
राम राम नितिन जी,
राम राम साहब, कैसे हैं?
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अवसर दिया बोलने के लिए।
जी जी सर जी, मैं मेरा प्रयास रहता है मैं सबको अवसर दूं, लेकिन ये फेसबुक जो है एक बार में एक ही व्यक्ति को कनेक्ट करता है, वरना एक साथ में चार लोगों को ले लेता तो बड़ा आसान होता है।
जी
जी
जी जी, मैं वाराणसी से हूँ, अभी तो मैं नैशविल में रहता हूँ अमेरिका में। तो मैं आपको फॉलो करता हूँ और आपके आर्टिकल्स पढ़ता रहता हूँ, पोस्ट जो भी आते रहते हैं।
जी। जी। Thank you sir. Dinesh भाई जोशी जी कहते हैं कि राम मंदिर बनाने से पहले एम्स बना देना चाहिए। सर पहली तो आपकी स्पेलिंग मिस्टेक बहुत ज़्यादा बड़ी मुश्किल से समझ समझ पाया हूँ। सर एक काम करते हैं ना, आप अपना घर दे दीजिए, वहाँ हॉस्पिटल खोल देते हैं, कैसा रहेगा?
<laughs>
अपना घर दे दीजिए ना प्लीज, शुरुआत वहां से कीजिए, हम राम मंदिर पे भी एम्स बनवा देंगे। आप शुरू कीजिए ना, मैं चैलेंज करता हूँ आपको, ओपन चैलेंज। क्यों, भगवान का घर क्या खैरात समझ रखा है क्या? उस पर कुछ भी बन जाएगा। अपने दो दो बाय दो जरा सा प्लॉट लेके आप बैठते हो बीस बाय बीस का, उस पर आपकी जान अटकी रहती है।
और हाँ,
भगवान का मंदिर मजाक बना के रखा हुआ है।
अभी कोई किसी के घर पे आकर के, कोई किसी के घर पे आकर के आक्रमणकारी बन के कब्जा कर ले।
आपको नहीं मानना मत मानिए ना, कौन आपसे कहता है? आप पूजा बंद कर दीजिए अपने घर में, हम नहीं कह रहे आपसे पूजा करने के लिए। क्यों करने आते हैं पूजा, क्यों करते, क्यों ढोंग ढकोसला कर रहे हैं आप? बंद कीजिए ना इसको, मत कहिए अपने आप को हिंदू। क्यों लगाते हैं जोशी सर ने, मत लगाइए ना, बोलिए आप एथिस्ट हैं। अपनी घटिया राजनीति के लिए आप भगवान का इस्तेमाल करते हैं, आपको शर्म नहीं आती? जी जी बताइए सर।
जी, ये तो ऐसे लोग हैं कि मतलब इनके कहने का मतलब कि कोई अगर आके आपके घर का कोई अगर एक हिस्सा कब्जा कर ले तो ये बोलेंगे कि भाई अच्छा ठीक है चलो कोर्ट में चलते हैं, फैसला करवाते हैं, उस हिस्से में से आधा हमको दे दो, आधा तुम रख लो, और नहीं तो चलो मिल के वहां पे कुछ और बना देते हैं।
जी जी
मतलब ये कोई बात तो नहीं होती, ये तो मतलब बेसिर पैर की बातें हैं।
जी
समय लज्जित कर हमें अपमानित।
सर, मैं तो ये देख रहा हूँ जो हिंदुस्तानी, जो हिंदू हिंदुस्तान से बाहर हैं उन्हें ज्यादा चिंता है। आप हिंदुस्तान से बाहर हैं, यूएस में, आपको ज्यादा चिंता है, और जो हिंदुस्तानी हिंदुस्तान में बैठे हैं उन्हें चिंता नहीं है। वो कहते हैं जी एम्स बना दो। मैंने खून खोल जाता है ऐसी बातें सुन के। चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी जी नितिन जी, धन्यवाद आपका और राम राम, शुभ रात्रि। यहाँ तो रात्रि हो चुकी है।
Thank you sir, thank you very much. जिन लोगों को वहाँ राम मंदिर बनने से दिक्कत है, जो एम्स बनाना चाहते हैं, उनसे कहता हूँ आप अपने घर पे मज़ार बनाइए, मुझे कोई एतराज़ नहीं है सर, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। आपका अपना आउटलुक है, आप अपने घर को मुझे रजिस्ट्री कीजिए, मैं मज़ार बनवा देता हूँ, मस्जिद बनवा देता हूँ। आपको प्रॉब्लम हो रही ना, वहाँ मस्जिद नहीं है, आप अपना घर दे दीजिए ना सर, वहाँ बना देते हैं बाबरी मस्जिद। कितने लोग हैं, हाथ उठाइए फटाफट, नीचे कमेंट में डालिए कि मैं रजिस्ट्री करने को तैयार हूँ, मैं आप सबको जो है फटाफट आपके पास पहुंच जाऊंगा। दिल्ली के जामा मस्जिद रोड के पार्किंग बना, पार्किंग सभी धर्मों में लोग खड़ी खड़ी करेंगे, संतोष कुमार जी कहते हैं। सर मैं इस तरह की बात तो नहीं करता, मैं तो सिर्फ बनाने की बात करता हूँ, तोड़ने की बात तो इन लोगों को शोभा देती है। चलिए सर, आप सबसे मुलाकात करके बहुत अच्छा लगा, आप सबने इतना समय दिया, मेरी बात को सुना, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ और आशा करता हूँ आप सबका प्यार इसी प्रकार बना रहेगा और आप सब इसी प्रकार मुझसे जुड़े रहेंगे आगे के इसमें भी। और प्रयास करूंगा राम मंदिर पे कोई सेकंड या थर्ड एपिसोड और लेकर आऊँ, क्योंकि मुद्दा बहुत बड़ा है और बहुत टाइम पढ़ने के बाद, बहुत सर्च करने के बाद हम इतना यहाँ तक इसमें पहुँच पाए हैं। सभी मित्रों का एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना समय दिया, अपना कीमती समय दिया और मेरी बात को सुना और मेरे साथ जुड़े, इसके लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार मित्रों।